नमस्कार बच्चों, कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक, क्वेश्चन नंबर छः का दूसरा भाग हम कर रहे हैं। हमें चार शीर्ष दिए गए हैं, हमें बताना है कि इनको जोड़ने से जो त्रिभुज प्राप्त होगा वो कैसा होगा। तो हम इन चारों शीर्षों के नाम लिख देते हैं ए, बी, सी और डी। और सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये चारों भुजाएँ हम ज्ञात करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं। सबसे पहले हम एक बार दूरी सूत्र लिख लेते हैं। दूरी सूत्र के अनुसार दूरी बराबर रूट, यदि नहीं दिखाई दे रहा हो तो मैं थोड़ा जूम कर देता हूं ताकि आपको साफ दिखाई दे, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये होता है दूरी सूत्र। अब इसी दूरी सूत्र का हम प्रयोग करेंगे और ये चारों दूरियां निकालेंगे। सबसे पहले देखिए मैं दूरी निकाल रहा हूं ए बी, रूट एक्स टू ये है three minus x one, x one है माइनस थ्री, इनको अलग करने के लिए छोटी ब्रैकेट, तो यहाँ आ जाएगी फ्लावर ब्रैकेट, इसका square plus y two, y two है one minus y one, y one है फाइव, इसका होल स्क्वायर। आइए इसको सॉल्व करें। सबसे ऊपर root minus into minus plus, तीन प्लस तीन हो गया नौ, नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी, प्लस एक माइनस पाँच, पाँच में से एक गया चार, साइन बड़ी रकम का माइनस, माइनस चार का स्क्वायर होता है सोलह, माइनस का स्क्वायर होता है प्लस, तो इक्यासी प्लस सोलह कितना हो गया रूट पचानवे, सॉरी सतानवे, रूट सतानवे। ठीक है बच्चों, अब हम निकालते हैं बीसी भुजा। Root x two minus x one का whole square, zero, x two है ज़ीरो, एक्स वन है थ्री, ज़ीरो माइनस थ्री। बच्चों मैं सलाह दूंगा वीडियो रोककर आप सारी भुजाएं खुद निकालिए, विकर्ण खुद निकालिए, उसके बाद जब वीडियो चलाइए फिर देखिए क्या मेरा और आपका उत्तर सही है या नहीं है। Plus y two minus y one, three minus one का होल स्क्वायर। देखिए ज़ीरो माइनस तीन, माइनस तीन, माइनस तीन का स्क्वायर होता है नौ, प्लस तीन माइनस एक दो, दो का स्क्वायर होता है चार, तो नौ प्लस चार आ गया रूट तेरह। इसी प्रकार हम दूरी निकालेंगे सी डी, जो कि बराबर होगी root x two minus x one minus one minus zero का whole square plus y two minus y one, y two है माइनस चार, वाई वन है माइनस तीन, इसका होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो ये आ गया root minus one minus zero one, one का स्क्वायर होता है one, minus one minus one का स्क्वायर होता है one, plus minus minus plus चार प्लस तीन सात, सात का स्क्वायर उनचास, तो ये आ गया उनचास प्लस एक रूट पचास के बराबर। इसी प्रकार से हम दूरी निकालेंगे ए डी। ए डी के लिए देखिए माइनस वन माइनस माइनस तीन इस प्रकार से, और इनको अलग करने के लिए फ्लावर ब्रैकेट का square plus y two minus y one minus चार माइनस पाँच का होल स्क्वायर। तो आइए इसको हल करें। Minus into minus plus, minus one plus तीन होता है माइन टू, टू का स्क्वायर होगा फोर, प्लस माइनस पाँच माइनस चार होता है माइनस नौ, माइनस नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी, तो इक्यासी प्लस चार आ गया पचासी का रूट। ठीक है बच्चों, आइए बच्चों अब हम निकालते हैं दोनों विकर्ण। सबसे पहले हम निकालेंगे विकर्ण ए सी। दूरी सूत्र के अनुसार देखिए ए और सी ज़ीरो माइनस माइनस तीन इसका स्क्वायर प्लस तीन माइनस पाँच का स्क्वायर
ये निकाल ही दिए पौधे।
बराबर, यह बराबर होगा minus into minus plus zero plus तीन होता है तीन, तीन का स्क्वायर होगा नौ प्लस तीन माइनस पाँच दो, माइनस दो माइनस दो का स्क्वायर होगा चार, तो नौ प्लस चार आ गया रूट तेरह के बराबर। इसी प्रकार से हम निकालेंगे विकर्ण ए डी,
इसके अंदर मिट्टी बहुत है भैया।
यह बराबर होगा Root minus one minus minus तीन, ये कहाँ से आ रहा है देखिए, ये आ रहा है minus one x two minus x one का whole square plus x two sorry y two minus y one का होल स्क्वायर माइनस चार माइनस पाँच का होल स्क्वायर। देखिए minus minus plus minus one plus three होगा टू, टू का स्क्वायर होगा फोर प्लस माइनस चार माइनस पाँच माइनस नौ, माइनस नौ का स्क्वायर होगा इक्यासी, यानी कि आ गया रूट एटी फाइव के बराबर। तो बच्चों इसमें हमने देखा कि कोई भी भुजा आपस में बराबर नहीं है, ना ही विकर्ण एक दूसरे के बराबर हैं। बच्चों इसमें एक छोटी सी गलती हो गई है, देखिए तीन माइनस इंटू माइनस तीन, माइनस इंटू माइनस प्लस तीन प्लस तीन होगा छः, हमने मान लिया नौ, सॉरी ये गलती है। तो तीन प्लस तीन छः, छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस, तो ये आ जाएगा छत्तीस प्लस सोलह बावन, बावन होता है दो दूनी चार गुना तेरह, तो दो और दो में से एक दो बाहर आ जाएगा तो ये हो जाएगा दो इंटू रूट तेरह, इसका मतलब ए बी आएगा दो रूट तेरह, बी सी आएगा रूट तेरह। अब बच्चों एक चीज़ ध्यान से देखना, मान लीजिए चार बिंदु इस प्रकार से हैं, ए बी सी और डी, ठीक है, ये कुछ नहीं पता अभी कैसा चतुर्भुज है। तो यदि आप ध्यान से देखिएगा, ए बी है दो रूट तेरह, ठीक है, बी सी है रूट तेरह और ए सी है रूट तेरह। इसका मतलब क्या हुआ कि बी सी प्लस ए सी बराबर है ए बी के, क्योंकि बी सी कितना है रूट तेरह, ए सी है रूट तेरह, यह बराबर है ए बी कितना है दो रूट तेरह के, रूट तेरह प्लस रूट तेरह दो रूट तेरह, दो रूट तेरह बराबर दो रूट तेरह। इसका मतलब B C plus A C बराबर ए बी है। यदि कभी ऐसा हो B C plus A C बराबर ए बी है, इसका मतलब ये हुआ कि तीन बिंदु इस प्रकार से होंगे, जिसमें ये होगा ए B C plus A C बराबर ए बी होगा। ये तीन बिंदु संरेखी हैं, ठीक है? ए बी और सी संरेखी हैं। संरेखी यानी ये तीन सी, तीनों बिंदु ए बी और सी एक सीधी रेखा में आ रहे हैं। और यदि ऐसा हो तो इसका मतलब क्या है कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज नहीं हो सकता, नहीं है। क्यों नहीं है चतुर्भुज बच्चों? क्योंकि चतुर्भुज में तीन बिंदु एक सीधी लाइन पर नहीं आ सकते और हमें तो ये पता लगा कि ये तीनों एक ही लाइन पे आ रहे हैं। इसका मतलब ए बी सी डी एक चतुर्भुज नहीं है। ठीक है बच्चों, हमें बताया गया था, हमें पूछा गया था चतुर्भुज का प्रकार बताओ, लेकिन हमने दूरी सूत्र के अनुसार सारी भुजाएं और विकर्ण माप के देखा कि B C plus A C बराबर ए बी आ रहा है। इसका मतलब तीन बिंदु संरेखी हैं। यदि तीन बिंदु संरेखी हैं तो ए बी सी डी एक चतुर्भुज नहीं है। तो ये था इसका दूसरा भाग। इसका तीसरा भाग बच्चों आप स्वयं कीजिएगा, जैसा पहला भाग है वैसे ही तीसरा भाग है, बस उसमें आपने चतुर्भुज का प्रकार पर पहचानना है कि कौन सा है। ये तीन प्रकार हो गए। इसके बाद हम अगले वीडियो में हम सातवां प्रश्न करेंगे। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पर बाकी प्रश्नों के वीडियोस देखकर उन प्रश्नों को अच्छे से समझिए। धन्यवाद।